नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनोज राजगुरु और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं भारतीय राज व्यवस्था से जुड़ा हुआ एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक और आज हम डिस्कस करेंगे भारत की प्रमुख संसदीय समितियां और उनके कार्यों के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। लेकिन टॉपिक शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और जल्द से जल्द नई नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकन्स को प्रेस करें। तो संसदीय समितियों में सबसे प्रमुख समिति आ जाती है लोक लेखा समिति, जिसे हम जानते हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के नाम से। और पब्लिक अकाउंट कमेटी सबसे पुरानी समिति है, साथ ही साथ इसे बोला जाता है प्राकलन समिति की जुड़वा बहन, अर्थात the twin sister of estimate committee. समिति में कुल सदस्य होते हैं 22 और ये 22 सदस्य चुने जाते हैं 15 लोकसभा से और 7 सदस्य राज्यसभा से। और इन्हें चुनने की प्रणाली है अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली। तो अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली द्वारा ये सभी 22 सदस्य चुने जाते हैं और इसका नेता होता है विपक्ष का नेता, और यह परंपरा बन चुकी है उन्नीस सौ सतासठ के बाद बाद। बात करेंगे लोक लेखा समिति के प्रमुख कार्य की, तो इसका सबसे प्रमुख कार्य है भारत सरकार के विभिन्न विभागों पर नियंत्रण रखना, और यह नियंत्रण रखा जाता है कैग यानी नियंत्रक महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट के आधार पर। हालांकि इस समिति की कुछ एक अपनी सीमाएं हैं और इसकी सबसे बड़ी सीमा है नीति संबंधी विषय की जांच यह समिति नहीं कर सकती। फिर भी इसने बहुत सारे घोटाले उजागर किए हैं। इनमें से प्रमुख घोटाले हैं जीप घोटाला, बोफोर्स घोटाला, कोयला घोटाला। अब बात करेंगे एक और महत्वपूर्ण संसदीय समिति जिसे बोला जाता है प्राकलन समिति अर्थात एस्टिमेट कमेटी। तो एस्टिमेट कमेटी में कुल सदस्य होते हैं 30 और ये सभी 30 सदस्य चुने जाते हैं लोकसभा से, और इन्हें चुनने की प्रक्रिया होती है अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रक्रिया और एकल संक्रमण पद्धति द्वारा ये सभी सदस्य चुने जाते हैं। अब बात कर लेते हैं समिति के अध्यक्ष की। समिति के अध्यक्ष को नियुक्त किया जाता है लोकसभा द्वारा, लेकिन अगर लोकसभा का उपाध्यक्ष प्राकलन समिति का सदस्य है अर्थात वह इन 30 सदस्यों में शामिल है, तो ऑटोमेटिकली उपाध्यक्ष इस समिति यानी प्राकलन समिति का अध्यक्ष माना जाएगा। और इस समिति के प्रमुख कार्यों को देख लेते हैं। तो सबसे प्रमुख कार्य इस समिति का है वार्षिक अनुदानों की जांच करना। तो जितने भी एड साल में दी जाती है उसकी जांच करती है प्राकलन समिति। इसके अलावा अतिरिक्त अनुदान व अनुपूरक अनुदान पर चर्चा करना भी इस कमेटी का कार्य है। और एक और महत्वपूर्ण कार्य आ जाता है खर्च कम करने के लिए तथा प्रशासनिक सुधार के लिए वैकल्पिक नीतियां तैयार करना और संसद में अनुदान मांगे रखने के लिए सुझाव देना या फिर सिफारिशें करना।
अब बात करेंगे तीसरी और एक और महत्वपूर्ण समिति की, जिसका नाम है सार्वजनिक उपक्रम समिति, अर्थात public undertaking committee. Public undertaking committee में कुल सदस्य होते हैं पंद्रह, जिसमें से दस लोकसभा से चुने जाते हैं और पाँच सदस्य होते हैं राज्यसभा से। और इन्हें चुनने की प्रक्रिया भी वही है, अनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय पद्धति। और इन सभी सदस्यों में से प्रत्येक वर्ष एक बटा पाँच सदस्य अवकाश ग्रहण करते हैं, अर्थात रिटायरमेंट लेते हैं और उनकी जगह पर आ जाते हैं एक बटा पाँच सदस्य नए। और इस समिति का अध्यक्ष चुना जाता है लोकसभा द्वारा। तो लोकसभा द्वारा निर्वाचित सदस्यों में से ही मनोनीत किया जाता है इस समिति का अध्यक्ष। अब बात करेंगे सार्वजनिक उपक्रम समिति के कार्यों की, तो इसका सबसे प्रमुख कार्य है सार सरकारी उपक्रमों के लेखों का परीक्षण करना और साथ ही साथ वित्तीय मामलों में कैग के प्रतिवेदनों का परीक्षण करना। तो जो बेसिक डिफरेंस है एस्टिमेट कमेटी और पब्लिक अंडरटेकिंग कमेटी में, वह मैं आपको पहले बता देता हूँ। तो एस्टिमेट कमेटी करती है निरीक्षण सरकारी विभागों के लेखों का, जबकि पब्लिक अंडरटेकिंग कमेटी करती है निरीक्षण सरकारी उपक्रमों, यानी कि जो भी गवर्नमेंट अंडरटेकिंग के अंतर्गत आते हैं उन सभी लेखों का परीक्षण करती है सार्वजनिक उपक्रम समिति। चौथी समिति आ जाती है विशेष अधिकार समिति यानी प्रिविलेज कमेटी। तो प्रिविलेज कमेटी की बात कर लेते हैं। तो प्रिविलेज कमेटी में कुल सदस्य होते हैं पंद्रह और ये सभी सदस्य चुने जाते हैं लोकसभा से। तो लोकसभा की शुरुआत में या फिर समय-समय पर लोकसभा अध्यक्ष द्वारा इन पंद्रह सदस्यों को चुना जाता है, अर्थात इस कमेटी का गठन किया जाता है। और इस कमेटी का सबसे प्रमुख कार्य है सभी प्रश्नों की जांच करना और यह निर्धारित करना कि किसी विशेष अधिकार का उल्लंघन हुआ है अथवा नहीं। पांचवी और प्रमुख संसदीय समिति आ जाती है प्रवर समिति, जिसे हम बोलते हैं सेलेक्ट कमेटी। और प्रवर समिति यानी सेलेक्ट कमेटी हो सकती है या तो जॉइंट या फिर दोनों सदनों के लिए अलग-अलग। तो अगर ये समिति संयुक्त तौर से बनाई जाती है दोनों सदनों के लिए, तो उसमें कुल होते हैं 45 सदस्य। इसमें से 30 सदस्य होंगे लोकसभा के और 15 सदस्य होंगे राज्यसभा के। और यदि दोनों सदनों के लिए अलग-अलग कमेटी ये बनती है तो हर एक कमेटी में होंगे 30 सदस्य, अर्थात 30 सदस्यों की कमेटी बनेगी लोकसभा के लिए और 30 ही सदस्यों की कमेटी बनेगी राज्यसभा के लिए। और इस कमेटी का सबसे प्रमुख उद्देश्य है विधेयकों पर गहन से विचार विमर्श करना।
एक और संसदीय समिति है जिसे हम बोलते हैं याचिका समिति यानी पिटीशन कमेटी। तो पिटीशन कमेटी में कुल सदस्य होते हैं पंद्रह और ये सभी पंद्रह सदस्य मनोनीत किए जाते हैं लोकसभा अध्यक्ष द्वारा। अब बात कर लेते हैं इस समिति के कार्यों की। तो इस समिति का सबसे प्रमुख कार्य है याचिकाओं में की गई शिकायतों की सूचना लोकसभा को देना और उन सभी याचिकाओं का परीक्षण करना। अब बात करेंगे अगली एक और महत्वपूर्ण समिति की, सरकारी आश्वासन समिति यानी गवर्नमेंट एश्योरेंस कमेटी की। तो इसमें भी कुल सदस्य होते हैं पंद्रह और इन्हें भी मनोनीत किया जाता है लोकसभा अध्यक्ष द्वारा। और इस कमेटी का जो प्रमुख कार्य है वह है मंत्रियों द्वारा सदन के पटल पर दिए गए प्रश्नों के कार्यान्वयन की जांच करना। और अंत में हम बात करेंगे नियम समिति अर्थात रूल्स कमेटी की। तो रूल्स कमेटी में भी कुल सदस्य होते हैं पंद्रह और इन्हें मनोनीत किया जाता है लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा। इस समिति का प्रमुख कार्य होता है संसदीय कार्रवाई तथा विधानों पर विचार करके उनमें संशोधन या नए नियम बनाने की सिफारिश करना। तो ये थी भारत की प्रमुख संसदीय समितियाँ। जाते जाते मैं आपको बता देता हूँ एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि संसद की सबसे बड़ी समिति कौन सी है तो नो डाउट आंसर आएगा प्रवर समिति, क्योंकि अगर ये संयुक्त तौर पर बनाई जाती है तो कुल सदस्य इसमें होते हैं पैंतालीस। और यदि प्रवर समिति ऑप्शन ना हो तो आप आंसर करेंगे एस्टिमेट कमेटी यानी प्राकलन समिति, क्योंकि इसमें होते हैं कुल तीस सदस्य। तो इस वीडियो में आज के लिए फ़िलहाल इतना। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरा YouTube channel Manoj Rajguru success Mantra.